इस बुलिटिन के प्रायोजक है योगमनी इंस्टिटूट ओफ नर्सिंग तब मेर जगत बहादूर से अन्नु ने मोचा समाला और विपक्ष को गड़े भरे जाने संबन दी जानकारी दी मेर ने कहा कि जो गड़े भरे गए बारिश के कारण उनकी हालत फिर वैसी ही हो गई मेर ने यहाँ भी इस विकार किया कि फिलहाल अभी पूरे गड़े भरे भी नहीं है उन्होंने कहा कि फ्लाय ओवर के नीचे वाले गड़ों को बरना नगर निगम की जिम्मेदारी नहीं थी लेकिन फिर भी निगम ने ही गड़े भरे तोई सूत्रिय मांगो को लेकर बुदभार 21 सितंबर को हरताल पर गए निगम कर्मियों ने आज 22 सितंबर को काम काज सुबह से ही ठप रखा विबागों के ताले नहीं खुले कर्मचारी संपर नगर निगम कमिशनर आशीश वर्षिष्ट के उस आदेश का भी असर नहीं दिखा जिसके हरताल को अवैदानिक बताया गया है उल्टा कर्मचारी नेताओं ने गद्दिवस का दर्ज कराई गई एफ आई आर को वापस लेने का अल्टीमेटम दिया है तोटल परजी एफ आई आर है सीसी टीवी फोटेज आप देख लग सकते है एक जगह यह नहीं दिख रहा है कि हमारे कर्मचारी ने जाके तोड़ पोड़ की है सिर्फ और सिर्फ इस हरताल को हतम करना कर्मचारीों को कुछलने की नीटी के तहट यह एफ आई आर की गई है तबाव मनाके रात को ग्यारा वजे तक उसको प्रताड़त करके उससे कहा जा रहा है कि यह नाम लिखवाई यह तब फाइए तो प्रसाथन क्या समझता है कि यह कैया करने से हम डर जाएंगे यहां में जेल भेद दोगे आप तो यह कुचल जाएगा हमारा अंदूलन बिल्कुल नहीं यह हमारे अंदूलन का दमन करने के लिए शासन का यह प्रयाश है तो आप देख पार हैं सांतिपून धंक से अपना कारिग्रम कर रहे हैं अंदूलन धरना कर रहे ह और यह कमिशनर की नादर साही क्योंकि वो अपने आपको बचाना चाहते हैं से लिए कल छुटी पे ते और आज हमारे अंदूलन को बंद करना चाहते हैं और अंदूलन हमारा सिर्फ इस बात पर है कि हम क्यों करें 35 योजनाओं का संचालन शासन के साथ विवाग क्रिशी बंद विवाग बैंक राजस अन और विवागों संचालित करना तो समसे करवाए जा रहा है जिसका विरोध कर रहा है और इसी कारण आज यह दमनकारी नीटी चली है और हमारे उपर एफ आपर एफ आइर कराए गई हम इसका विरोध करते हैं बिलकुल संपूर्ण काम वापस नहीं ली जाती है तक तक हमारा कर्मचारी साथी और हमारा संग्ठन यहीं अनुवरत कामबंध हरताल करते हैं जवलपुर और पूरे भारत में उपन वैप पर एक्सचेंज से सट्टा खिलाने वाले फरार आरूपी सती संपाल और उसके नौ गुर्गों के दायत थाने में दर्ज करवाई गई थी वहीं लॉकडाउन के कारण इसकी सूचना विलंब से 22 जून 2022 को पीडित ने स्टेट बैंक आफ इंडिया में दी थी और चेक में स्टॉप पेवेंट लगवाया गया था जबलपुर में दिन बार शहर में आटो चला कर सूने मकान की रेकी फिर रात में महिलाओं के कपड़े पहन कर रेकी किये हुए घरों में जाकर चोरी की वारदात को अंजान देने वाले शातिर चोर को गड़ा पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पुलिस पूश्टाज में पकड़े गए चोर ने गुरकपुर थाना शेतर की चार चोरी मदन महल लाडगंज और गढ़ा थाना शेतर की एक-एक चोरियां कबूल की हैं चोर की निशान देही पर पुलिस ने उसके कबजे से सोने चान्दी के जेवर सहित करीब 11 लाग रुपे कीमत का सामान जब्त किया है थाना शेतर के चांदरी चोर के लागे में रहने वाली 11 वर्षी नाबालिक बच्ची के साथ उसके ही रिष्टे के फूफा के द्वारा घर में अकेला पाकर अश्लील हरकते की गई जिसके बाद जैसे तैसे बच्ची अपने आपको बचा कर पड़ोसी के घर पहुँची वहीं जब उसकी मा आई तब उसने अपने साथ हुई हरकतों के बारे में मा को जानकारी दी जिसके बाद में हनुमान ताल थाने पहुँची और अपने नंदोई के खिलाफ शिकायत दर्ज कर आई वहीं मामले में हनुमान ताल थाना प्रबारी उमेश गोलानी ने जानकारी देते हुए बताया कि हनुमान ताल थाना चेतर में नाबालिक के साथ उसके रिष्टे के फूफा अश्लील हरकत की है मा की शिकायत पर मामला दर्ज करते हुए आरोपी को गिरफतार किया गया है और वह खुद बंगलो में जाके खाने अमनाने के काम करते हैं तो नो मजे इनकी 11 वर्षी बेटी घर पे अखीडी थी उसी समय जो है इनका नंदोई जिसका नाम आमीन है लड़की रोने लगी और जैसे दैसे चूट के अपने पड़ोशी के हां चली गए जब उसकी माँ घर वापस आई अजले से तो उसको सारी बात बताई और बेटी कहने लगी कि मा पूफा जो सही आदमी नहीं जो रहाए ब गर्मत बुलाये करो पुरी बात भी इसके बेटी ने बताई कि यहां वहां भी तुछ किया है गया उससे तो बहुत गलत ए इनसान है फिर जो जो इसके माह ने प्लगा के अपने नंदोई के पूछा कि कहा हूं तो बोला कि मैं विक्तुरिया में कांचा आया हूं इलाज कराने के लिए तो वससे लगा नहीं गया और बच्ची की मां प्राक्षिया है वहां सीधा विक्टोरिय पहुंची और विक्टोरिय हमें जाके उसको सबक सिखाया इसको दो-चार चाहटे मारे और फ्यादरी बात ओमती तक पहुंची और ओमती से जैसी बदस अलए हमाई गाटन चेता है तो हमने इत जबलपुर में मुख्यमंत्री जन समस्या निवारन शिविर में नगर निगम करमचारियों द्वारा की गई तोडफोड़ और मारपीट की घटना सामने आई हैं घटना के बाद शिविर में बादा हुद परने करने वाले नगर निगम करमचारियों के खिलाफ इस्थानी थाने में मामला पंजीबद कराया गया है बुद्वार को टाउन हॉल में मुख्यमंत्री जन समस्या निवारन शिविर का आयोजन किया गया था जिसमें आम जनता की समस्या के निवारन शिविर के माध्यम से किया जा रहा था इस शिविर में नगर निगम की करमचारियों और अदिकारियों को लगाया गया था इसी दोरां नगरणेगम कर्मचारि संग के लोग शिवर में जा पहुंचे और इसके संबन्में नगरणेगम कर्मचारियों दोरा एक फॉयर दर्ज करवाई गई गयार और उसमें पलिस अपना काम करेंगी जोतरपीट और द्वारकादीश के शंकराचारे स्वामी सरूपनन सरस्वती के देवगमन होने के बाद उनके शद्धालूँ में शोक का माहौल है जबलपुर के बगला मुखी मंदर सिविक सेंटर में के सरिया जागरती वाहीनी संगठन द्वारा श्रदांजली कारकरम आयजित किया गया इस शोक सभा में प्रह्मचारी चैतन ननत महराज सहित जागरती वाहीनी के अन्य लोग उपस्तित रहे संगठन के लोगों का कहना था कि शंकराचारे ने लंबे समय तक हिंदु धर्म के लिए कारे किया था और अपना संपूर्ण जीवन हिंदु धर्म पर ही अर्पित किया है तफ तक इनों ने हमारे धर्म की रक्रशा के लिए बहुत संगर्स किया और हिंदु धर्म को जागरत करने के लिए लोगों को प्रेईद किया इस उपलक्ष में हम लोग यहां आये कि हमारे संकराचारे जी ने जो हमें दिया है हम थोड़ा बहुत उनके सद्धा में, उनके चरणों में सद्धा सुमन अरपित कर सकें उनकी एक्षा थी कि इस पीट को भी महराश्री समालित महराश्री उस पीट पर विराजमान हुए और ऐसे दोनों पीटों का संचालन करते हुए उन्होंने जो हमको दिया है उसको हम कभी बला नहीं सकते और हम ऐसे गुरू को पाकर के धन है और यही परातना करते हैं कि हमको जन्म जन्म है यदि गुरू मिले तो ऐसे गुरू हमको प्राप्त हो जो हमको धरन अब दिस करके ईश्वार के माता के परती है परम गागरत हो